केरल राज्ये से एक चोकाने वाला मामला सामने आया है यहाँ एक गाउं के 10 साल पहले अपने घर से लापता हुई यूवती अपने प्रेमी के साथ मिली है मगर इसमें सबसे हरानी वाला खुलासा ये है कि ये युबती इतने साल थक अपने प्रेमी के घर के एक कमरे में छुप कर रह रही थी नमस्कार आदाप मैं हूँ हमिट सैफी और आप देख रहे हैं टाइम 24 नियूज दोस्तों एक इनसान घर के किसी एक कमरे में कितने दिन छुप कर रह सकता है एक महीना, दो महीने, छे महीने, साल, दो साल मगर जिस रिपोर्ट के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं उस रिपोर्ट को देखकर आपके भी होश उड़ जाएंगे क्योंकि इस रिपोर्ट में ये बताया गया है कि केरल के एक गाउं में रहने वाली युपती अपने प्रेम को सफल बनाने के लिए अपने घर से फरार हो गई और घर के पास ही रहने वाले अपने प्रेमी के घर के एक कमरे में जा छुपी जबकि इस बारे में दोनों के अभी भावकों को भनक भी नहीं लगी पुलिस के मताबिक कहानी की में किरदार यानी 10 साल तक एक ही कमरे में छुपी रहने वाली युपती फरवरी 2010 में नेमारा थाना चेतर के अईयरूर से लापता हुई थी और उस समय वह सिर्फ 18 साल की थी पुलिस ने मामला दर्ज करने के बाद जाच की पुलिस के मताबिक युपती के प्रेमी का घर से उसके माता-पिता की घर के नजदी की था और वह इस साल मार्च तक उस व्यक्ती के साथ ही रह रही थी पुलिस के अनुसार कराक्टू पारंब गाउं में एक कमरे में रह रही इस युपती की देखवाल 10 साल तक उसके प्रेमी ने की थी महिला रात में कमरे की खिड़की से बाहर निकल जाती थी जो की दिन में बंद रहता था महिला के कमरे में कोई शौचाल भी नहीं जुड़ा हुआ था उसका प्रेमी उसे खाना पहुँचाने के साथ-साथ अन्य जरूरी चीजे दे जाता था और बाहर से कमरे को बंद कर देता पुलिस का दावा है कि युप्ती का प्रेमी तीन महीने पहले लापता हो गया था जिसकी जाज के दौरान हैरत अंगेज कहानी का खुलासा हुआ दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार आदाब जैहिन